हमारा आधार कार्ड किन किन बैंकों में लगा है, यह जानकारी इस वीडियो में दी जाने वाली है। हम कैसे जानें कि मेरा आधार किन बैंक में लगा है, यह जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। कृपया अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाना है और क्रोम ब्राउज़र में आधार कार्ड लिंक बैंक लिखना है। आधार कार्ड लिंक बैंक लिखने के बाद सर्च कर देना है। सर्च होने के बाद थोड़ा प्रोसेस हो रहा है। ये मेरा पेज खुल गया। सबसे पहले check Aadhaar bank link status पे क्लिक करना है। उसके बाद क्लिक होने के बाद दूसरा पेज खुलेगा। दूसरा पेज खुलने के बाद आधार नंबर बारह डिजिट आधार नंबर यहाँ पर इंटर करना है, जो आपका है। अपना बारह डिजिट आधार नंबर यहाँ पर इंटर कर देना है। जब आधार नंबर इंटर हो जाए तब अपना कैप्चा जो होता है नीचे, जिस प्रकार से कैप्चा होता है उस प्रकार से इंटर करना है। जिस पर जब इंटर हो जाए तब सबमिट पे क्लिक करना है, सेंड ओटीपी पे। जब सेंड ओटीपी हो जाएगा तब आपके आधार पे जो लिंक है मोबाइल नंबर उस पे एक ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी जब आने के बाद आपको थोड़ा प्रोसेस लग रहा है, ओटीपी हाँ सबमिट हो गई। ओटीपी हम अपने इंटर कर देते हैं। ओटीपी इंटर करने के बाद ओटीपी इंटर करने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट करने के बाद दूसरा पेज खुलेगा। दूसरा पेज खुलेगा, उसमें बैंक की जानकारी पूरी डिटेल दी गई होगी कि आपका आधार किस किन बैंकों में लगा है। मेरा आधार कार्ड एक्टिव है, बैंक ऑफ इंडिया में लगा है, जो कि बैंक लिंक के डेट दे रहा है बारह आठ दो हज़ार सत्रह को लिंक हुआ है बैंक ऑफ इंडिया में। वीडियो अच्छा लगे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। आपका धन्यवाद।